Hello and welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटीदार। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि हमने UP Board शुरू किया है और उत्तर प्रदेश बोर्ड के अंतर्गत कक्षा आठवीं का सामाजिक विज्ञान हम लोग पढ़ रहे हैं। सामाजिक विज्ञान का जो विषय है वो है भूगोल, और भूगोल का नाम है, भूगोल की जो किताब हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसका नाम है पृथ्वी और हमारी दुनिया। पृथ्वी और हमारी दुनिया के अंतर्गत आज हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर 11 की। चैप्टर नंबर 11 का नाम क्या है? नाम है आपदा और आपदा प्रबंधन। आपदा और आपदा प्रबंधन के अंतर्गत आज हम लोग एक विशेष आपदा के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है बादलों का फटना। ये बादल का क्लाउड बर्स्टिंग क्या है? दोस्तों, 2013 में उत्तराखंड की त्रासदी हुई थी, एकदम से बहुत तेज बाढ़ आ गई थी। कुछ लोग बोलते हैं कि उस बाढ़ का कारण है बादल के फटने की वजह से ऐसा हुआ था। अक्सर ऐसा क्यों होता है कि पहाड़ी इलाकों में ही बादल का फटना जारी ज़्यादा होता है? तो उसके पीछे कुछ रीज़न तो होगा। आइए इस रीज़न को समझते हैं और चर्चा करते हैं कि बादल आखिर फटते क्यों हैं। देखते हैं। सेशन की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। आप चाहे तो हमारे वीडियो को हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं, आप चाहे तो इन्हीं वीडियो को हमारे वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर देख सकते हैं। अगर आप चाहे तो हमारे हमारे एक ऐप भी बना हुआ है मैग्नेट ब्रेन्स एमबी, जो आपके गूगल प्ले स्टोर में मिल जाएगा, आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। सभी जगह पर आपको सारे के सारे वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दिखाई देंगे। आइए सेशन की शुरुआत करते हैं। आ, बादल का फटना एक्चुअल में होता क्या है? बादल का फटना मतलब इसको ऐसे समझ सकते हैं, ऐसा नहीं कि बादल फट गया और एकदम से ब्लास्ट हुआ, ऐसा कुछ नहीं होता है। बादल का फटना का मतलब होता है कुछ लिमिटेड टाइम में, एक घंटे मान लो, एक लिमिटेड टाइम में बहुत तेज बारिश हो जाए और इतनी तेज हो जाए कि लगभग 1000 मिलीमीटर बोल सकते हैं उसको, क्षमा करें 100 मिलीमीटर, एक साथ 100 मिलीमीटर बारिश हो जाए। अगर एक साथ 100 मिलीमीटर बारिश हो जाए, 10 सेंटीमीटर वर्षा एक ही साथ एक घंटे में हो जाए, वो भी एक किलोमीटर से 10 किलोमीटर छोटे से क्षेत्र में हो जाए, तो उसको हम लोग बोलते हैं बादल का फटना। तो सीमित समय और सीमित क्षेत्र में गरज और बिजली कड़कने के साथ ही, ये दोनों शब्द याद रखना, गरज और बिजली कड़कने के साथ मूसलाधार बारिश होने को बादल का फटना कहते हैं। बादल फटने पर उस क्षेत्र विशेष में एक घंटे में 100 मिलीमीटर मतलब एक सेंटीमीटर मतलब 10 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा हो जाती है तो बादल का फटना कहते हैं। और बादल फटने पर उस क्षेत्र में अचानक से बाढ़ आ सकती है, जैसा कि 2013 में उत्तराखंड की त्रासदी में आई थी। भूस्खलन व तीव्र मृदा अपरदन जैसी समस्या उत्पन्न हो सकती है। मतलब भूस्खलन हो सकता है और एकदम से बड़े बड़े पहाड़ गिर सकते हैं, मृदा अपरदन, मिट्टी बह के जा सकती है, समस्या उत्पन्न हो सकती है। और इसका मतलब साफ है कि बादल के फटने से जन धन की हानि हो सकती है। तो बादल का फटना एकदम से बहुत तेज घटना है, यानी कि आपने कई बार बारिश हो तो होते हुए देखी होगी, लेकिन कई बार ऐसा देखा है कि आप दूर कहीं खड़े हो और कहीं दूर बहुत तेज बारिश हो रही है और आपको वो बादल से पानी नीचे गिरता हुआ एकदम से धुएं जैसा दिखाई दे रहा हो। दोस्तों, इस तरह का बादल फटना हो सकता है। तो ये कभी कभार होता है और बरसात के दिनों में अक्सर देखा जाता है।
बादलों का फटना क्या है? अगर हम लोग मौसम विभाग की परिभाषा की तरह चले तो मौसम विभाग की परिभाषा के मुताबिक एक घंटे में 10 सेंटीमीटर या उससे ज्यादा बारिश एक छोटे इलाके में, जो इलाका एक से 10 किलोमीटर के बीच का हो, उसमें हो जाए तो इस घटना को बादल का फटना बोलते हैं। ये ध्यान रखना आप। मौसम विभाग की माने तो एक सीमित क्षेत्र, जिसका जो क्षेत्र कितना होना चाहिए, एक किलोमीटर से 10 किलोमीटर वाले एरिया में एक घंटे में 10 सेंटीमीटर या उससे ज्यादा बारिश हो जाए तो उसको बादल का फटना बोलते हैं। और कभी-कभी एक जगह तो एक से ज्यादा बादल भी फट जाते हैं। जरूरी नहीं कि एक ही बादल फटने पर 10 सेंटीमीटर हो जाए, हो सकता है छोटा बादल हो, तो कुछ कुछ जगह तो एक से ज्यादा बादल भी फट जाते हैं और बादल के फटने की वजह से ये बहुत तेज बारिश हो जाती है और बारिश होने की वजह से बाढ़ वगैरह आने की समस्या बहुत कॉमन हो जाती है। अब आइए बात करते हैं, समझते हैं बादल फटने के आखिर कारण क्या-क्या है। पर्वतीय अवरोधों के कारण, पर्वतीय अवरोधों के कारण बादल फटना। जब भी कभी अधिक नमी युक्त वायु तेजी से ऊपर उठती है तो होता क्या एक्चुअल में, मान लो ये पर्वत हो गया, इसको मैं समझाऊंगा अच्छे से। पर्वत, अगर कोई मान लो हवा इधर से आ रही है, नमी वाली हवा, और पर्वत बीच में आ गया और पर्वत बीच में आने की वजह से हवा और ऊपर उठेगी, तो हवा ऊपर उठने की वजह से नमी बहुत ज्यादा आ जाती है हवा में, तो बादल जो है वो बहुत ज्यादा मात्रा में बन जाते हैं और बादल इधर से उधर आ नहीं सकते क्योंकि पर्वत बहुत ऊंचा है और इसी पर्वत की वजह से वो बादल एक साथ बारिश करते हैं। तो सघन बादलों का निर्माण होता है तो भारी वर्षा और बादल फटने की घटना होती है। इसको हम लोग कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं। ये आपके पास सामने डायग्राम है। देखिए दोस्तों, मान लो इधर से हवाएं चल रही है, इधर से नमी युक्त हवाएं कहीं से दूर से समुद्र से नमी धारण करके ला रही है। ये हवा तब तक बारिश नहीं करेगी, एक चीज ध्यान रखना, ये हवा तब तक बारिश नहीं करेगी जब तक इसकी आर्द्रता जो है, ह्यूमिडिटी जिसको बोलते हैं, इसकी जो आर्द्रता है ये क्या ना हो जाए, 100% ना हो जाए। इसको हम लोग बोलते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी, इसको बोलते हैं हम लोग सापेक्षिक आर्द्रता। जब तक ये सापेक्षिक आर्द्रता 100% नहीं हो जाए तब तक जो है बादल कभी भी कभी भी वर्षा नहीं करेंगे। होता क्या है कि ये नमी तो आ गई, ये नमी युक्त हवा है, जब पर्वत से इसको तो लगातार आगे बढ़ना है, लेकिन बीच में आ गया पर्वत, तो पर्वत की टकरा की हवा क्या करेगी, ऊपर उठेगी। हवा ऊपर उठेगी और ऊपर उठने पर क्या होता है, टेम्परेचर डाउन होता है, ये ध्यान रखना। हवा जब ऊपर उठेगी तो हवा ऊपर उठने पर क्या हो रहा है, जैसे जैसे ऊपर उठते हैं टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर नीचे गिरता है, और टेम्परेचर नीचे गिरता है तो एक समय ऐसा आएगा कि टेम्परेचर कहाँ पहुंच जाएगा, इस हाइट पे जीरो डिग्री टेम्परेचर पहुंच जाता है। और जीरो डिग्री टेम्परेचर पर क्या होता है, संघनन होता है। कौन सी क्रिया होती है, संघनन की क्रिया। अब ये संघनन की क्रिया क्या है, संघनन का मतलब होता है जब जलवाष्प बूंदों में बदल जाए।
जब भी कोई जलवाष्प बूंदों में बदलती है, जीरो डिग्री पर बदलती है, और उसी बूंदों में बदलने की प्रक्रिया को संघनन की क्रिया कहते हैं। इसी संघनन की क्रिया में जो ऊर्जा निकलती है, ऊष्मा निकलती है, उससे बादल बनते हैं, और यही बादल उस बूंदों को क्या कर लेते हैं, जकड़ लेते हैं, पकड़ लेते हैं। लेकिन एक बादल जो है ये एक स्पंज के समान काम करता है। स्पंज पानी सोखने का काम करता है। स्पंज के ऊपर आप पानी डालते रहो डालते रहो, तब तक वो लीक नहीं करेगा, उसमें से पानी नहीं निकलेगा। लेकिन एक टाइम ऐसा होगा कि स्पंज की सोखने की क्षमता खत्म हो जाएगी और उस क्षमता के बाद वो पानी गिरा देगा। तो ऐसे में एक बादल की भी सोखने की क्षमता होती है, जिसे हम लोग सापेक्षिक आर्द्रता बोलते हैं, सापेक्षित आर्द्रता बोलते हैं। तो इस सापेक्षित आर्द्रता को अंग्रेजी में कहते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी। तो इस सापेक्षिक आर्द्रता का जब तक 100% नहीं होगा, सापेक्षिक आर्द्रता जब तक 100% नहीं होगी तब तक क्या होगा, बादल पानी नहीं बरसाएंगे, भले ही वहां पर बूंदें गिर गई, बिंद बन गई हो। अब क्या हो रहा है, बादल बारिश करने को तो तैयार हो रहे हैं, यहाँ बादल बन गए, लेकिन लगातार हवाएं पीछे से आके और धक्का मार रही है उस बादल को। तो बादल बारिश करने की कोशिश भी करेगा तो हवाएं उसको और धक्का मार के और ऊपर ले जाएगी और ऊपर ले जाएगी। बादल बहुत ऊंचाई तक पहुंच गया और लगातार हवाएं बादल से टकरा रही है और नमी इकट्ठी होती जा रही है। हंड्रेड परसेंट से भी ऊपर सापेक्षिक आर्द्रता, अब तो बादल फटने वाला है, बहुत तेज हो गया है। एक टायर में हवा जब एक्स्ट्रा भर दी जाए तो वो क्या फटने वाला होता है, वैसे कुछ हो जाता है। अब ग्रेविटी उसको खींच रही है लेकिन हवाएं उसको नीचे आने नहीं दे रही है। अब एकदम से बादल फटेगा और जितना भी उसमें नमी हो, जितना भी उसके अंदर बूंदें होंगी, वो अचानक से नीचे गिरेगी और बहुत तेज मात्रा में कम समय के लिए एक घंटे में 10 सेंटीमीटर बारिश कर देगी। इसी को बादल का फटना बोलते हैं। और बादल के फटने के कारण क्या है, ये पर्वतीय अवरोध है, तो इसी वजह से बादल फटते हैं। और जहां जहां ये पर्वतीय क्षेत्र पाए जाते हैं वहां अक्सर बादल के फटने की कंडीशन पाई जाती है। कभी कभार ये मैदानी इलाकों में हो जाते हैं। अब मैदानी इलाकों में तो पर्वत नहीं है, वहां कैसे होंगे? मैदानी इलाकों में उत्तर प्रदेश में भी कई बार बादल फटने की इस घटनाएं सुनी जाती है। क्यों सुनी जाती है? क्योंकि जब दो अलग अलग मानसूनी ब्रांच टकराती है, भारत का नक्शा देखना जरा, भारत का नक्शा कैसा है। भारत का नक्शा इस तरह का है कि यहाँ पर बादल का फटने की घटना कहीं पर भी हो सकती है। तो होता क्या है, ये भारत का नक्शा है, इसमें अरब सागर से भी मानसून उठ के आता है और इधर बंगाल की खाड़ी से मानसून उठ के आता है। ये दोनों मानसून यहाँ पर उत्तर प्रदेश में टकरा जाते हैं एक दूसरे से। तो जहां दोनों के दोनों मानसूनी शाखा एक दूसरे से टकराएगी तो नमी कितनी होगी, इधर की नमी उधर की नमी दोनों मिलकर के बादल बनाएगी, तो तेज मात्रा में बारिश हो सकती है। इसलिए मैदानी भागों में भी कभी कभार वर्षा हो सकती है। लेकिन कहाँ होगी? जहां उस मैदानी भाग में जहां पर दो अलग अलग मानसूनी धाराएं टकराए, मानसून की ब्रांच शाखाएं टकरा जाए, तो वहां पर बारिश होती है और ये बादल का फटना भी हो जाता है। तो बादल के फटने के दो कारण मैंने आपको बताया। बहुत सिंपल सी चीज है दोस्तों, कुछ ज्यादा खास इसमें था नहीं। तो ये बादल की घटना ध्यान रखना, इसको अच्छे से इत्मीनान से समझना।
दोस्तों, अगर ये आपको up board के वीडियो हम आप, आप लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये वीडियो आपको सीक्वेंस में अगर नहीं मिल रहे हैं, यूट्यूब पर हमारा चैनल magnet brains hindi में आपको नहीं मिल रहे, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कीजिए, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियो सीक्वेंस में मिल जाएंगे। वेबसाइट का नाम है मैग्नेट ब्रेन्स डॉट कॉम। हमारी ये वेबसाइट आपको सभी प्रकार के कोर्सेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करवाती है और कभी भी मैग्नेट ब्रेन्स ऐसा नहीं बोलेगा आपको कि यार दो चार वीडियो देखने के बाद मैसेज आ गया कि पेड हो गया है, आप खरीदें, बाय now bye now का ऑप्शन हम बिल्कुल भी नहीं देते। ना ही हम लोग कोई कूपन कोड जैसी स्कीम चला करके आपको प्रलोभन में या जाल में फंसाने की कोशिश करते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स हमेशा आश्वासन देता है वॉच हंड्रेड परसेंट फ्री। हम हमेशा हंड्रेड परसेंट फ्री वॉच पर काम करते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स बहुत सारे कोर्सेज प्रोवाइड करता है सीबीएसई हिंदी और इंग्लिश मीडियम के लिए, एनटीएससी, ओलंपियाड, सीयूईटी परीक्षा की तैयारी करवाते हैं, आईआईटी जेई और नीट जैसी उच्च स्तरीय परीक्षा की तैयारी भी करवाते हैं दोस्तों। वहीं UP board, Bihar board, spoken English, bank and insurance, RRB, SSC, UPSC, जेब और केब जैसी परीक्षा की तैयारी भी मैग्नेट ब्रेन्स बिल्कुल फ्री आपको तैयार करवाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो बहुत अच्छे लग रहे हैं तो सबसे पहले तो कमेंट लिख के जरूर बताएं, साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।